नमस्कार साथियों, आज हम जानेंगे कि वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड से कैसे लिंक करें तथा इस BLO APP के माध्यम से हम कैसे Form 6B को भर सकते हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले BLO APP को खोल लेना है। उसमें आप नीचे की ओर देखिएगा तो आपको फॉर्म का एक ऑप्शन दिखेगा, उस फॉर्म वाले पे आप क्लिक कीजिएगा। फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसमें सारे फॉर्म्स आपको दिखने लगेंगे, जिसमें कि आपको Form 6B भी है। Form 6B के माध्यम से आधार लिंक किया जाता है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको उसका इपिक नंबर को यहाँ पे डालकर verify and fill form 6B पे क्लिक कर आगे का स्टेप को फॉलो करना होगा। परंतु हम आप लोगों को एक और नया और बेस्ट तरीका बताने वाले हैं। इसके लिए BLO APP के होम पेज पे आएंगे। यहाँ ऊपर में इलेक्टर का ऑप्शन दिया गया है, इस इलेक्टर वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सारे मतदाताओं का लिस्ट यहाँ पे खुल करके आ जाएगा। हर मतदाता के दाहिनी ओर लिखा रहेगा ऐड आधार या फिर आधार रिसीव। आधार रिसीव जिसमें लिखा हुआ है उसका मतलब है कि उनका आधार लिंक हो चुका है, और ऐड आधार है उसका मतलब है कि उनका लिंक नहीं हुआ है, उनको लिंक करना है। यहाँ पर मतदाता का नाम, उसके पति पिता का नाम, उसका मोबाइल नंबर, उसका इपिक नंबर, सारे डिटेल यहाँ पर मिल जाते हैं। आप लोग भी अपने मतदान केंद्र का आधार लिंक पूर्ण कर लें। अगर कोई मतदाता मृत हो उस स्थिति में उसका आप फॉर्म 7 के माध्यम से विलोपन कर दें ताकि आपका आधार लिंक 100% हो सके। और वाले सर्च वाले आइकन में आप किसी को नाम से भी सर्च कर सकते हैं और सर्च करके उसका Form 6B भर सकते हैं या उसका डिटेल को देख सकते हैं। आप नीचे में देखिएगा तो एक फिल्टर का ऑप्शन दिया गया है। इस फिल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऑप्शन दिखेंगे। इसमें अगर आप देखना चाहते हैं कि कितना मेरा आधार रिसीव बाकी है तो नोट आधार रिसीव पे क्लिक करके आप फिल्टर पे अप्लाई कर दीजिएगा तो आपको ऊपर में संख्या दिखा देगा और उसका सारा डिटेल यहाँ पर सारे लोगों का सूची सीरियली वाइज आ जाएगा। अगर आप आधार रिसीव का देखना चाहते हैं तो आधार रिसीव पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए हम एक मतदाता का हम 6B भर के दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम नाम से सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद ऐड आधार पे क्लिक करते हैं। अब जैसे ही ऐड आधार पे क्लिक कीजिएगा तो उसका फॉर्म खुल करके आ जाएगा। नीचे लिखा रहेगा फिल Form 6B, तो उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इपिक नंबर अपने से आ जाएगा, उसको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर भी आपको नेक्स्ट कर देना है, यहाँ पर भी सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर आधार वाले पे क्लिक करके इसका आधार नंबर को यहाँ पे फिल कर देना है।
यहाँ पे आधार नंबर को फिल कर देने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट पे जब आप यहाँ से क्लिक कीजिएगा तो उसके बाद आपको यहाँ पे उसका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और पैलेस भरने के लिए बोलेगा, तो यहाँ उसका मोबाइल नंबर डाल दीजिए। ये भी हो सकता है कि उसका पहले से भी मोबाइल नंबर हो तो वहाँ पे लिखा रहेगा। इसका ईमेल आईडी है तो डालना है, नहीं है तो कोई बात नहीं। नीचे में पैलेस है, पैलेस में आप पटना गांव का नाम या फिर प्रखंड का नाम कुछ भी डाल के सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको प्रीव्यू के रूप में आपको यह दिखाएगा कि अपने डिटेल को एक बार दोबारा से चेक कर लें, अगर सही है तो सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एक आवेदन संख्या मिल जाएगा, इसको आप नोट कर लेंगे। उसके बाद फिर ओके वाले पे क्लिक कर देंगे। ये था वोटर आईडी कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करने का तरीका। अगर आप BLO APP संबंधित कोई और भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।